हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और अभी ना मॉर्निंग के साढ़े साढ़े सॉरी पाँच बजा हुआ है और मैं आई थी, मैं जगी, उसके बाद मैं बाहर के दरवाज़ा खोली, लाइट ऑफ़ किया और फिर घर के अंदर आई तो सब्ज़ी कट कर रही थी। तो आज मैं आलू और तोरई की सब्ज़ी बनाऊँगी। तो ये तोरई जो है ना मतलब हम अब हम वहाँ प्लाट पे लगी हुई थी, पेड़ लगे हुए थे, उसमें कल निकली थी, सात आठ तोरई निकली हुई थी। और तो आ, मतलब सब्ज़ी कट करके धुल के मैं रख लूँगी, आटा मार के रख लूँगी। और मम्मी इस टाइम है नहीं तो थोड़ा मुझे जल्दी भी उठना पड़ता है। मम्मी होती थी तो मतलब मुझे इतना जल्दी नहीं उठना, क्योंकि दरवाज़ा भी खोलना रहता है और आटा मम्मी थी तो आटा भी मार देती थी, सब्ज़ी मैं कट कर लेती थी, अंश को रेडी कर देती थी। तो मैं मुझे ना इतना जल्दी नहीं उठना पड़ता था। और अब सारे काम मुझे ही करने पड़ते हैं तो मुझे जल्दी भी उठना पड़ता है। तो आटा मार के ढक के और इसको मैं रख दूँगी किचन में। तो किचन का सारा सामान मतलब काम हो गया, जैसे कि आटा मर गया, सब्ज़ी कट करके रख ली है। और उसके बाद ना मैंने यहाँ पर चने भिगोए थे शाम को, तो ये मैं चना और गुड़ खाती हूँ सुबह, तो इसको मैं निकाल के रख लूँगी अलग। और रात में ना मैंने कल जब जो बर्तन धुले थे वो मैंने बाथरूम में ही रख दिए थे, तो उनके मैं स्टैंड में लगा दूँगी। ज़्यादातर तो डेली मैं यही करती हूँ, वहीं धुल के रख देती हूँ रात शाम वाले बर्तन, उसके बाद सुबह मॉर्निंग में लाती हूँ। और कभी कभार मैं शाम को भी रख देती हूँ, तो जैसा सही लगता है वैसा कर लेती हूँ। और उसके बाद ना मुझे आँगन में भी थोड़ा काम था, थोड़ा काम क्या था, कुछ चीज़ें थी जो मुझे सही से रखनी थी। और ये भैया के टिफ़िन थे तो उनको मैंने एक डलिए में करके और स्टूल पे रख दिया है। अंश की बॉटल धुलनी थी तो उसको मैं बाथरूम में रख दूँगी। और कल अंश स्कूल से आए थे, उनके सारे शूज़ जो थे ऐसे ही रखे थे, उनको भी मैंने सही से रख दिया। और अब मैं पूरे घर में झाड़ू लगाऊँगी। तो सुबह मेरा डेली का यही काम है, मेरा क्या हर घर में यही काम होता है, पर किसी किसी के यहाँ ना झाड़ू थोड़ा लेट से लगाते हैं। पर मैं मैं मतलब मैं तो हमेशा आटा मार के और सब्ज़ी कट करके उसके बाद मैं झाड़ू हर हाल में एक बार लगाती ही लगाती हूँ। भले पोछा ना लगाऊँ तो टाइम मतलब टाइम के हिसाब से है, मुझे कितना टाइम मिल रहा है, लंच बनाना है, ये सारी तैयारी करनी रहती है तो उस हिसाब से करती हूँ। पर झाड़ू मैं ज़रूर लगाती हूँ, मॉर्निंग में झाड़ू लगाना भी चाहिए। तो मैं झाड़ू मैंने पूरे घर में लगा दिया है और यहाँ पर पूजा भी करना है तो पोछा भी मारना था। तो आज मैं जो थोड़ा जल्दी उठी थी तो टाइम था मेरे पास, तो मैं साथ ही में पोछा भी लगा दूँगी, उसके बाद ही नहाऊँगी। नहीं तो मैं झाड़ू लगा के बस नहा लेती हूँ। नहाने के बाद किचन का सारा काम ख़त्म करने के बाद मैं दोबारा से और नाश्ता वास्ता करने के बाद मैं फिर से मुझे पोछा लगाना पड़ता है, तब मैं लगाती हूँ आराम से। पर आज थोड़ा जल्दी उठ गई थी तो मैंने सोचा चलो मैं पोछा भी लगा देती हूँ, उसके बाद ही नहाती हूँ। तो पोछा ओछा लगाने के बाद बस मैंने हेयर वॉश कर लिया, नहा लिया और अब मैं आ गई हूँ किचन में। तो किचन में मैं पहले एक तरफ़ रख दूँगी सब्ज़ी, दूसरी तरफ़ चढ़ा दूँगी चाय। तो दूध मैं फ्रिज से निकाल के लेके आई थी तो देखा दूध में दूध में बर्फ़ जम गया था तो उसको मैंने फिर ऐसे थोड़ी देर के लिए फ्राईदान छोड़ दिया है। और तब तक कि ये बर्फ़ पिघलेगी तब तक मैं आ, मैंने सोचा कि मैं अपनी सब्ज़ी बना लेती हूँ। तो दो तरह की सब्ज़ी बनती है, मैं अपनी सब्ज़ी बिना तेल और मिर्च की बनाती हूँ। मतलब मैं अपनी सब्ज़ी बिना तेल और बिना मसाले की बनाती हूँ, सिर्फ़ और सिर्फ़ मैं उसमें नमक डालती हूँ और काली मिर्च डालती हूँ, काली मिर्च का पाउडर और कुछ भी नहीं डालती हूँ। देखा मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाला है और उसके बाद एक पूरी तोरई मैं कट करके ऐसे थोड़ा सा नमक डाल के और ढक के मैं धीमी आंच पे गैस पे चढ़ा दूँगी। और वैसे भी तोरई में पानी छूटता ही है तो मैंने एकदम हल्का सा पानी डाला है कि जिससे कि ये लगे ना, क्योंकि छोटे से मैं बर्तन में बना रही हूँ एक तोरई तो चलाते नहीं बनता है, इसलिए। तो अब मैं इसको ढक के रख दूँगी और ये अच्छे से पक जाएगी, तब तक ये पकेगी तब तक मेरी उधर की सब्ज़ी मैं छौंक दूँगी। तो ये डेली का है, मैं अपने लिए एक तोरई बनाती हूँ। ये तो जिस दिन तोरई नहीं बनाती हूँ तो कोई साग बनाती हूँ, क्योंकि डॉक्टर ने बोला है हीमोग्लोबिन कम है तो मुझे हरी सब्ज़ी ही खाना है और बिना तेल मसाला के खाना है। तो इसीलिए मैं बिना तेल और मसाले की सब्ज़ी बनाती हूँ अपने लिए। अगर मैं साग बनाती हूँ उसमें भी थोड़ा सा नाम मात्र का तेल डालती हूँ, मसाला बिल्कुल भी नहीं यूज़ करती हूँ। तो और अचार भी मैंने छोड़ दिया है पूरी तरह से, तेल मसाला अचार मैंने छोड़ दिया है। तो मैंने डॉक्टर से पूछा था, उन्होंने बोला था दूसरे तीसरे दिन अगर मन चाहे तो आप ले सकती हो अचार, बट मैंने नहीं, मतलब मैंने छोड़ ही दिया। तो अब मैं, मेरा तेल हो गया, जीरा और प्याज का तड़का लगाऊँगी, उसके बाद मैं सब्जी उब्जी छौंक दूँगी और तब तक कि यहाँ सब्जी पकेगी तब तक मुझे करना है पूजा। तो चलिए मैं पूजा भी कर लेती हूँ फटाक से। और यहाँ पर मैंने चटाई बिछा दी है और मंदिर मेरा साफ़ करने वाला था, पर मुझे मेरे पास आज टाइम नहीं था साफ़ करने का, तो मैं किसी और दिन साफ़ करूँगी। तो यहाँ पर मैंने आरती के लिए दीपक निकाल लिया है और मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं करती हूँ, बस आरती कर देती हूँ, दीपक जला देती हूँ, धूप बत्ती लगा देती हूँ। और लड्डू गोपाल जी हैं तो उनको नहलाना भी है, क्योंकि एक हफ़्ता हो गया मम्मी है नहीं, मम्मी पूजा करती हैं। और वो जिस दिन गई थी ना पूजा करके, उसी दिन से मैं पूजा नहीं की हूँ, क्योंकि मैं पूजा कर नहीं सकती थी। तो आज मैं पूजा करने, मतलब जितने दिन वो थी नहीं, आज वो आ भी रही हैं और आज मैं पूजा कर रही हूँ, आज वो आ जाएँगी शाम तक। तो इतने दिन मतलब पूजा नहीं हुआ है मेरे पूजा घर में। तो फिर मैंने सोचा चलो मैं आज कर देती हूँ। और उसके बाद तो यहाँ पर लड्डू गोपाल को मैंने नहला दिया है और इनको मैं बढ़िया अच्छे से तैयार करके बिठा दिया है और अब मैं धूप बत्ती जला दूँगी। तो अब मतलब मैं दुपट्टे से पानी गिर रहा था तो मैंने उसको निकाल दिया। फिर सोचा खाली सर है और पूजा तो ऐसे किया नहीं जाता है तो उसके बाद मैंने फिर दुपट्टा ढक लिया था। तो बस दीपक जला वो धूप बत्ती लगा दूँगी, आरती कर दूँगी। और मैंने यहाँ पर प्रसाद में ना दूध चढ़ाया था तो दूध का प्रसाद रख दिया था। और सॉरी यार, मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा भग लड्डू गोपाल जी के लिए भोग लगाने के लिए। मैंने सिर्फ दूध का ही भोग लगाया था। मम्मी थी इतना रोटी चीनी घी का लगाती थी और मैं आज एकदम भूल ही गई। अभी जब मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ तब मुझे याद आया, सॉरी यार। उसके बाद ना पूजा हो गया था, मेरी सब्ज़ी भी पक गई थी तो बना, और उसके बाद मैंने बाल भी सोचा खींच ही लेती हूँ, नहीं तो आगे ये लपेटे रहो ना तो बनता नहीं है काम करते। तो बाल वाल खींच के फिर मैं किचन में जाऊँगी, क्योंकि अभी आज सब लोग उठे भी नहीं हैं, तो तब तक ये लोग उठेंगे तब तक मेरा नाश्ता वगैरह कंप्लीट हो जाएगा। तो बस मेरा फटाफट से मैं बाल खींचूँगी और गीले बालों में ही सिंदूर लगा लेती हूँ। जिस मेरी आदत है ना गीले बालों में सिंदूर लगाने की, तो मैं जब बाल धुलती हूँ गीले रहते हैं बस तभी से खूब सारा सिंदूर भर लेती हूँ। और मैं थोड़ा सा नहीं लगाती हूँ, मैं बहुत सारा सिंदूर लगाती हूँ, पूरी मांग भर के लगाती हूँ। बस मैं मांग निकालती नहीं हूँ, मेरी निकलती भी नहीं, मैं पहले से नहीं निकलती है।